हेलो, आज मैं आपको अपना जो अचेतन मने, अव्यक्त मन जो है, या सबकॉंशेस मिन जो है, उसके पावर को कैसे यूज़ करना, उसके बारे में मैं आपको बताने होना, हमारे मन के दो भाग होते हैं, हमारे मन के दो भाग हैं, एक जो है, उसको बोलते हैं conscious mind, और दूसरा जो है, उसको बोलते हैं, subconscious या unconscious, conscious mind, conscious mind जो है, वो एक दशन लो, और subconscious mind है, नो दशन लो, तो पानी के नीची तो पानी के नीची तो पानी के उपर दिखने वाला जो है, वह एक कॉंशेस माइड और पानी के नीची जो रहता है वह एक सबकॉंशेस माइड ऐसा समर्यों, अब यह सबकॉंशेस माइड जो है, वो हमें पुरा कंट्रोल करते हैं। कॉंचिस माइन यह लॉजिकल है। मतलब कौनसी चीज करना नहीं करना वातावर में यह संभव है नहीं है। और कॉंचिस माइन को अने इच्छा है रहती है अने विशे से मीड है गरज है वांट है कॉंचिस माइन कोुछ था कंट्रूल कर सकता है। वह गर वह को पूरा कंट्रूल करने वाला वह अने के बाद में आने वाला वाला वह आने आने वाला, मेरी बहुत इच्छा थी है। बहुत इच्छा भी है तो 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 या कई घूनने निकल जाना और मुझे मेरा वजन तम करना चाहिए इच्छ तो बहुत है. मगर शब्कॉंशममाइग्विड प्लाख़क्समेड जो है वो आखिळ करने थेंगा नहीं, विद्धव में उसकोग हविट नहीं है तो या उसकी इच्छा नहीं है. रहे बहने जोकिए दो किसी हम नहीं जाता है। सब्सक्रों करता है। सब्सक्रों करता है। तो conscious mind को कंट्रोल में, conscious mind से कंट्रोल में आने के लिए इन तरीके है, जिसा subconscious mind के तरफ हमने यदी कोई instructions, कोई thoughts दाल दिये, subconscious mind में, और वहाँ जाके पक्य बहड़िये, तो subconscious mind की वो बता भी काम करता है। अब देखो, subconscious mind समझे हमने पकड़ा कि एक मकान है, तो conscious mind बहार बैटावा, पहारदार, पहारदेने माले। अब किसको अंदर जाने देना और किसको अंदर जाने देने का नहीं, वो जो security percent भारदार, वो देख रहा है। अब यह conscious mind को मतलब बाजू करके, क्या conscious mind जो logical thinking करता है, rational thinking करता है, वो अंदर नहीं आने देना thoughts को, तो फिर उसके लिए क्या करना है। अब क्या करता है, तो फिर अब हम अख्या करना है, तो फिर अब हमारा मकसद यह होना चीए, तो फिर इस subconscious mind टक कही से भी करके पौशन, ताकि ultimately वो कंट्रोल करता है। तो फिर अभी उसके लिए क्या करना है, उसके लिए यदि कोई authority वाला आदमी, जिसको authority है, वो यदि आदमी कुछ बोलता है वो व्यक्ति को, तो व्यक्ति मांग लेता है। क्योंकि authority वाला person जो बोलता है, वो सीधा conscious mind को बाजुमे करके subconscious mind ट चले जाए। मेरा एक डोस मुसे मिला था, वो doctor नहीं है, वो कहीं कर में चली है। और वैसी, मैं authority हूँ, मैं doctor हूँ, वैसी मुसे मिला, वोले गले में कुछ तो भी दर्द होता है। वो रस्ते पे मिला तो मैं मजाग मजाग में बोला थे, cancel हूँगा। तपास करना पड़े। वो conscious mind को छेट करके वो उसके subconscious mind ट चले गया। वो इतना घबरा गया, दो जिन तो उसको निन नहीं आए। बात में मुझे बोल रहा था हूँ, तो उस दिन आपने बोल दिया कि देखो, cancer तो नहीं हुआ। मुझे निन नहीं आए। उनने सब test कर वा लिए। मतलब जब जब authoritative all the hair कोई, तो वो conscious mind को बाजू करके subconscious mind में चले जाते है। तो इसका हम इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। इसका हम इस्तेमाल ये कर सकते हैं कि भई जैसा हम अच्छे अच्छे बड़े बड़े जो success कुण लोग है, उनके साथ में रहेके, उनके विचार लेके, उनके चरित्र पढ़के, उनके वीडियो, उनके बुक्स पढ़के, यना हमारे सीधा, मतलब वो authoritative है, सीधा हमारे subconscious mind के ग्या सकते हैं। तो एक बू हो गए। दूसरा, यदि हम बार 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 कोई चीज हमर करते हैं। तो फिर conscious mind वह hammering को ग्याने देगे। बार बार यदि हमर करते हैं। पर एक जांपल समझो, आप जा रहे हैं। और हम तो होस्टल में काफी बार ऐसी मजा करते रह रहते हैं। ग्यान पढ़ा करते हूँ। तो एक कोई चार लों मिलका उंच हैं। भूम करने के रहे हैं। तो एक वकति तो बीमार करतें रहे हैं। तो वह बीमार होना चु तो कोई वहां से आफा है गहाता है। क्रैंट, चेहरा उतर गये फिर प्रव्लिम तो नी है. ऊच ल्या की, कुछ भोगा तो नहीं है, ऑजा के नी होगा है। मदर उसको पहला क्यों सब्सक्राइशना उन्रला रहा दुसरा उसको दोस्त मिला है, तो घूशय बशink फिर अइसा ठूश बीची acab तो एक कुछ तो भी हुआ हुआ. चवता वो इसको बोलने के पहले यह वो अपने कमरे में जाके शोता था. फिनलहा हमामा माइड है कि इसना रहता है कि conscious mind के ऊण्द पर यह भार-बार-बार hemmering आपने किया. वो subconscious mind तर चाता है तो अभी इसका इस्तेमाल कैसे करें? इसका इस्तेमाल, देखो, subconscious mind में negative बाते बहुत रहती है, negative baggage बहुत है, अभी यदि बार-बार-बार-बार हम visualization करके, hammering करके, बार-बार-बार हम बोलके, affirmations करके, यदि कोई चीछ, conscious mind, subconscious mind में डालता है, तो उसका फरक subconscious mind में पड़ेगा, तो हमको हमारे में ही बदला लाना है, तो हमको क्या चाना पड़ेगा, visualization, कि माध्यम से बार-बार-बार-बार कल्पना चित्र डालना, subconscious mind, affirmations के जरिए बार-बार-बार subconscious mind में डालना, ताकि उसका अच्छा असर subconscious mind में फो जाएगा, कुछ में हमको बताने का है, तो जैसा सि जिए बार-बार-बार-बार affirmations करता है, visualization करता है, तो मतलब वो subconscious mind के जासे, तीसरा जो है, वो है, सम्भूआन के माध्यम से, hypnotism के माध्यम से, subconscious mind के चीज़े को चाना, या thoughts को चाना, या belief को होचाना, और hypnotism में होता क्या है, कि conscious mind को बाज़े में किया जाता, relax किया जाता, औ और direct subconscious mind को सूचना है, दी जाती, suggestions दी जाती है, ताकि वो affirmations तुद में देना है, self-hypnotism में, या बाहर का hypnotist है, वो hypnotize करके, वो उसको बार-बार-बार का suggestion देंगा, और subconscious mind के वो पहुचाए, देखोन, हमारे advertisement में क्या होता है, हमारे advertisement में यह होता है, टीवी के, कि बार-बा बार-बार के वो hammering करते रहते हैं, तो इतने पार hammering होता है, इतने पार वो जाहिदा बता देंगे, तो हम जाती फिर वो चीज खरिक लिए, या लेकोन कोई भी posters है, वो इतने जग़ों पोस्टर लगाते हैं, काफी जग़ों पोस्टर लगाते हैं, हमारे उपर दिमागे बार-बार-बार hammering होते रहते हैं, हमको ऐसा रहता है कि हमने भी वो चीज खरित नहीं जाहिए, या हमने वो काम करना चीज, तो subconscious mind तक चीज़े पहुचाने के लिए, एक तो logical, realistic explanations to the conscious mind, पहला चीज, number 2, बार-बार-बार-बार repetitions, और number 3, सम्हों अप्चार, मतलब hypnotism, hypnosis कर करके subconscious mind तक पहुचाना, मतलब जैसा मैंने पहले वाता है कि घर मतलब यह है, subconscious mind, पहार्यदार जो है, वो है conscious mind, तब पहार्यदार को उनको बातचीद करके, logical बात करके, explain करके, उसको समझाना पढ़ेंगा कि हमको घर के अंदर जाने दो, एक तो वो चीज होगे, number 2, बार- बार-बार उसको affirmations, यह बार-बार hammering करते रहते हैं, और उसको बोलेंगे तो फिर वो हम उनको अंदर आने गा, घर में, यह तीसरा, उसका मन जो है, वो कहीं भटक के, मतलब उसको विचलित करते है, उसका मन विचलित करके वो इदर-दर निकल जाता है, और फिर हम अंदर गर के अंदर हम जा सकते हैं, तो इस तरह से हम subconscious mind के लिए पावर है, 90% of our total mind is subconscious mind, तो वो इसका इस्तेमाल करके, के ultimately हमको control करने मालक होने, subconscious mind, उसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं, और वो इस्तेमाल करके, उसका उपयो करके, वापर करके, वोहारी जिवन में बड़ी सफलता हासि कर सकते हैं, अधीर जानकारी के लिए हमारी website है, उसको आप विजिट करो, YouTube में मेरे काफी सारी videos है, Facebook के मैं पेश के उपर हूँ, तो महां like कर सकते हैं, forward कर सकते हैं, और आप मुसे phone कर सकते हैं, ताकि ये लोगों को आप जब share करेंगा ना, तो लोगों को इसके बारे में जानकारी होंगी और लोग भी अपना जीवन अच्छा बिता सकेंगे, वो भी उनका जीवन powerfully और ably बिता सकेंगे, तो इसके लिए हम आपको बार-बार तो अलग-अलग websites या YouTube या Facebook के माध्यम से आप इसका प्रचार और पसार करें, और इसके बारे में अधीर जानकारी है के तू आप उनसे संपर कर सकते हैं, so thank you very much, bye.